व्यास गादी धन्यवाद देती है उनको जो गौ सेवा, माता पिता की सेवा, बड़ों की सेवा, देश की सेवा, धर्म प्रचार, नशा व्यसन मुक्ति अभियान संचालित करते हैं, बुजुर्गों का सम्मान करते हैं, उनको व्यास गादी धन्यवाद दे रही है। कभी बुजुर्ग का अनादर मत करना। धनवान की निंदा करने वाले लोग हमेशा धनहीन रह जाते हैं। विद्वान की निंदा करने वाले लोग मूर्ख रह जाते हैं। महान पुरुष की निंदा करने वाले लोग अधम कार्यों में डूबे रह जाते हैं और देश की सेवा करने वाले, समर्पित देशभक्तों की निंदा करने वाले लोग देशद्रोहियों का काम करते रहते हैं। वे गद्दार हुआ करते हैं, देशभक्ति नहीं करते हैं। कभी दानियों की निंदा करने वाले लोग दरिद्री हो जाते हैं, सुख नहीं पाते हैं। खुद अच्छा न कर सको, लेकिन अच्छा करने वालों की तो प्रशंसा करो, धन्यवाद दो। कोई भंडारा कर रहा हो, तुम भंडारा नहीं कर सकते हो, लेकिन प्रेम से बैठकर भंडारा खाइए और धन्यवाद दीजिए कि आप महान हैं। कोई सत्संग कर रहा हो, प्रेम से बैठकर सुनिए। तुम नहीं सत्संग करा सकते हो, लेकिन सत्संग कराने वालों के लिए शुभकामना कीजिए कि आपने बहुत महान कार्य किया है, बहुत बहुत धन्यवाद है। तुम बहुत अच्छा प्रवचन नहीं कर सकते हो, लेकिन जो अच्छा प्रवचन सुना रहे हैं, कृपा करके उनको धन्यवाद तो दीजिए, उनकी निंदा बुराई मत कीजिए। तुम चंदा नहीं दे सकते हो, लेकिन चंदा लेने वालों की, चंदा देने वालों की निंदा तो मत करो, क्योंकि बहुत बड़े कार्यों के लिए सरकार को भी चंदा लेना पड़ जाता है। बहुत बड़े बड़े कार्यों को करने के लिए बड़े बड़े धनवान को भी चंदा लेना पड़ जाता है। अभी राम का मंदिर बन रहा है, चंदा इकट्ठा किया जा रहा है। कोई 10 करोड़ दे रहा, कोई 10,000 करोड़ दे रहा, कोई 1 लाख भी दे रहा, कोई 50,000 दे रहा, कोई 20,000 दे रहा है, क्योंकि मंदिर बन रहा है। अभी हरिद्वार में बहुत बड़ा भंडारा हम करने जा रहे हैं, उसके लिए भी हम अन्नदान इकट्ठा कर रहे हैं।
और उज्जैन में बहुत सुंदर रमणीक दर्शनीय आश्रम बनने जा रहा है, क्षिप्रा नदी के तट पर महाकालेश्वर के सानिध्य में, मध्य प्रदेश उज्जैन तीर्थ में जहां कुंभ मेला होता है, वहां के लिए बहुत बड़ा चंदा इकट्ठा किया जा रहा है, सहयोग इकट्ठा किया जा रहा है। 1.5 करोड़ सहयोग का संकल्प हो चुका है और 6 करोड़ की जमीन खरीदी जाएगी वहां। वहीं गौशाला भी बनेगा, धर्मशाला बनेगा, 1 लाख लोगों के एक साथ भोजन करने के लिए भंडार घर बनेगा, 5 लाख लोगों के प्रवचन सुनने के लिए पंडाल सत्संग की व्यवस्था होगी, 1 लाख लोगों के सोने के लिए भवन का निर्माण होगा, धर्मशाला का। वहीं हॉस्पिटल भी होगा, इतने लोग रहेंगे बीमार हो जाए वहीं इलाज। और वहीं पर नशा व्यसन में डूबी हुई आत्माओं को व्यसन मुक्त बनाया जाएगा, संदेश दिया जाएगा। और बिगड़े हुए बच्चों को जो पढ़ने नहीं जाते, माँ बाप को परेशान करते हैं, ऐसे शैतान बच्चों को 3 घंटे का क्लास लेकर सुधारने का भी प्रोग्राम वहाँ चलेगा। और जिनके घरों में कलह कलेश बहुत ज़्यादा है उनके भी क्लास लिए जाएंगे और सत्संग के माध्यम से संस्कार दे करके उनको सुख शांति प्रदान की जाएगी। याद रखना, ये आश्रम भारत देश का दर्शनीय आश्रम होगा, देखने योग्य, रहने योग्य और ठहरने योग्य। और वहाँ का आनंद ही निराला होगा, क्योंकि क्षिप्रा गंगा प्रवाहित हो रही है। क्षिप्रा में स्नान लोग करेंगे और आश्रम में आराम करेंगे, प्रवचन सुनेंगे, ध्यान करेंगे। और सावन महीने में वहाँ कार्यक्रम होगा। उस विशेष आश्रम के निर्माण के लिए एक कार्यालय इधर बना हुआ, दूसरा उधर बना हुआ है। ये हमारे मौरध्वज साहू ने उसके लिए खड़े हो। क्या संकल्प हुआ है तुम्हारा? 11,000 का संकल्प हुआ है। बैठो। ये सब इंस्पेक्टर भोपाल के, इनका 15,000 का संकल्प है उज्जैन आश्रम के लिए। कहाँ है? सब इंस्पेक्टर है इस समय सीआईडी विभाग देख रहे हैं, सादी पोशाक में रहते हैं हमारे साथ। सरकार की ओर से सीआईडी बनकर ये आए हैं। इधर आओ, ये इसी में मिल जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं। देखो आप इनको। <laughs> और आप भोपाल में सब इंस्पेक्टर थे, कंट्रोल रूम भोपाल राजधानी का संभालते थे, पुलिस विभाग का। बहुत विनम्र है, हमारे साथ सीआईडी के रूप में रहते हैं। आपने भी 15,000 का संकल्प लिया है कि वो जैन आश्रम में दूंगा और उसमें 30 गज भूमि खरीदी जाएगी। 500 रुपये गज भूमि है लगभग। ये भूमि खरीदने में आपका योगदान है। ताली बजा दो इनके लिए, बहुत महान है, सीधे सरल विनम्र।
गम खाना भी बहुत बड़ा धर्म है। सहनशीलता तप है। नम्रता तुम्हारी शोभा है। प्रेम करना मनुष्य का स्वभाव होना चाहिए और बुराइयों का त्याग तुम्हारी शक्ति की पहचान है। अवगुणों से मुक्त होना ये तुम्हारी पवित्रता का परिचायक है। साहस संघर्ष के बीच में सफलता की चाबी है। परिश्रम उन्नति का द्वार है। सेवा विकास का पथ है। चरित्रवान होना यशस्वी बनने की राह है और दानी होना पुण्यात्मा की पहचान है। मांस, मछली, अंडा, नशा, शराब का त्याग ये मानवता का परिचय है। आप मानव हो, आप दानव नहीं हो। जिसके घर में, जिसके जीवन में कोई व्यसन नहीं है, उसका जीवन मंदिर है, उसका तन तीर्थ है, उसके कर्म ही धर्म है। पूजा को कर्म मत बनाओ, लेकिन अपने कर्म को पूजा बनाओ। मंदिर को अपना घर मत बनाओ, लेकिन घर को मंदिर बनाओ। और प्रसन्न होकर जीने का अभ्यास करो, खुश रहना सीखो, कचरा मत फैलाओ, सफाई रखो, हर कदम स्वच्छता की ओर। सत्संग स्थल में भी गंदगी ना करो। मैं देख रहा हूं सत्संग में बहुत लोग आते हैं, चना का बूट खाते हैं, कचरा डालते हैं और फिर कहते हैं गुरुदेव तुम सफाई करना, कल फिर आऊँगा, गंदगी करूँगा। मुझे सफाई कर्मी समझा है। वो कहते हैं मन की गंदगी साफ करते हो, ये मंडप की भी गंदगी तुम ही साफ करो। कोई यहाँ कागज फाड़ कर डाल देता है, कोई झिल्ली डाल देता है, कोई पॉलीथीन डाल देता है, कोई पानी पीकर पौच डाल देता है।
पानी पियो लेकिन खाली पौज यहां मत डालो, वो अपने आगे रख लो, जब जाना साथ में लिए जाना, बाहर कहीं कचड़े के ढेर के पास छोड़ देना। इतना सुंदर पवित्र बिछावन, पवित्र मंडप, सिर्फ सत्संग में जो यूज होता है, कभी वहां कचड़ा मत करना। यहां पवित्र आत्माएं बैठती है, ये दिव्य स्थान है। और याद रखना, भगवान ने ना तो कहीं स्वर्ग बनाया है और ना तो भगवान ने कहीं नरक बनाया है। स्वर्ग और नरक बनाने की कला इंसान के हाथों में दे दिया है कि जहां तू चाहे वहां स्वर्ग बना ले और जहां तेरी इच्छा हो वहां नरक बना ले। जितनी ज्यादा स्वच्छता और सफाई रखोगे, ये बाहर का स्वर्ग है। खान पान भी स्वच्छ होना चाहिए। मांस मछली अंडा मत खाइए, कुकरी मुर्गी मत खाइए। छत्तीसगढ़ में कुकरी मुर्गी अंडा बहुत खाते लोग। जब ये चावल का कटोरा है प्रदेश, तो ये अंडा क्यों खा रहे हो? दूसरे प्रदेशों से भर भर कर ट्रकों में अंडे आ रहे हैं और गीत गा रहे हैं लोग, संडे हो या मंडे रोज खाओ अंडे, यमराज के लगेंगे डंडे, कोई बात नहीं फिर भी खाओ अंडे। <laughs> संडे हो या मंडे, मत खाओ अंडे। खान पान में पवित्रता। युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवद दुःखः। श्री कृष्ण श्रीमद् भगवत गीता में अर्जुन को समझाते हुए कह रहे हैं। क्या कहते हैं श्री कृष्ण कि हे अर्जुन, यदि सभी दुखों से बचना चाहते हो, दुख से दूर होना चाहते हो या दुख को खुद से दूर करना चाहते हो, युक्ताहार विहारस्य, यथा योग्य आहार विहार कीजिए, युक्तता पूर्वक भोजन कीजिए। बहुत महत्वपूर्ण बात कही है, यथा योग्य आहार। फिर कहा युक्त चेष्टस्य कर्मसु, यथा योग्य कर्म कीजिए। फिर कहा युक्त स्वप्नावबोधस्य, और यथा योग्य शयन जागरण कीजिए, तो वह योग सिद्ध हो जाएगा जिससे कि आपके जीवन में दुख दूर हो जाएंगे। आहार विहार को सुधारिए।
आहार विहार में पवित्रता हो। तुम आहार क्यों लेते हो? जीवन जीने के लिए। लेकिन जिस मुर्गी, बकरी, गाय, भैंस को मारकर खाते हो, क्या वे जीवन नहीं जीना चाहते हैं? उनके जीवन को खत्म कर देते हो और उनको खा करके तुम अपना जीवन जीना चाहते हो। मछलियां जब जल में तैर रही हो तो उनको देखो कितनी सुंदर क्रीड़ा कर रही है। इधर पूंछ फेंकती, उधर फेंकती, सिर इधर उधर फट से भागती हैं, बड़ा आनंद आता है। उस मछली को पकड़कर मारकर काट कर खा जाना, मछली को कितनी पीड़ा होती होगी। अभी चाइना में कोरोना वायरल आया है, कहते हैं वो सभी चीज़ों का मांस खाते हैं, चिमगोदड़ से फैल गया वायरल। चिमगोदड़ को खाते हैं और चिमगोदड़ उल्टा लटका रहता पेड़ों में, मुंह से खाता है, मुंह से ही लेटरिन कर देता है। अब उसको ये खाते हैं। अब कोरोना वायरल फैल गया, अब मर गए लाख 2 लाख। इतने तो चिमगोदड़ भी नहीं मरे होंगे जितने ये लमगोदड़ मर गए। मरोगे ही, क्यों खाते हो? आपके खाने के लिए कमी क्या है? जिसके दिल में दया का खजाना नहीं, गाइए। जिसके दिल में दया
का खजाना नहीं,
जिसके दिल में दया का
खजाना नहीं,
जिसके दिल में दया का खजाना नहीं, जिसके दिल, बार बार दोहराओ, डरते क्यों हो? तुम लोग भी गाओ, ये सब लोग गाओ, इसीलिए तो बार बार गा रहा हूँ। गाइए, बोलिए महिलाओं सब बोलो। जिसके दिल में दया
का खजाना नहीं,
राम का नाम लेने से क्या फायदा,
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 दान का हाथ आगे बढ़ाया नहीं,
दान का हाथ आगे बढ़ाया नहीं।
खाली माला हिलाने से क्या फायदा,
खाली माला हिलाने से क्या फायदा।
जिसको मतलब है बस अपने आराम से, दूसरों की मुसीबत से क्या वास्ता। ऐसे जो स्वार्थी लोग हैं, जिसको मतलब है बस अपने आराम से, दूसरों की मुसीबत से क्या वास्ता। जिसने माता पिता की न सेवा किया, जिसने
माता पिता की न सेवा किया,
उसको गंगा नहाने से क्या फायदा,
उसको गंगा नहाने से क्या फायदा,
उसको
गंगा नहाने से क्या फायदा। जिसके दिल में दया का खजाना नहीं।